नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक और NCD IPO के बारे में जानने वाले हैं जो कि आज ओपन हो चुका है 10 जुलाई को। ये NCD IPO लेके आया है navi Finserv limited. यहाँ पे आप देख रहे हैं NCD की सारी डिटेल्स हमारे सामने, जैसे टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट है, secured redeemable non convertible debenture है ये, सीनियरिटी सीनियर सिक्योर बॉन्ड है, लिस्टिंग इसकी BSE NSE दोनों पे ही इसकी लिस्टिंग होगी। बेस इशू साइज यहाँ पे हमको दिख रहा है 250 करोड़ का है और इशू साइज 500 करोड़ का। इशू प्राइस होगी 1000 रुपये पर NCD और मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी 10,000 रुपीज़ या इसके मल्टीपल पे ही, या आप 10,000, 20, 30, 40 ऐसे ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे आपको 10,000 से कम तो आप नहीं कर सकते, लेकिन ज़्यादा भी 11, 12, 13 ऐसे नहीं कर सकते। 10,000 के मल्टीपल पे ही आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। क्रेडिट रेटिंग यहाँ पे देखें तो दो रेटिंग एजेंसीज़ की यहाँ पे रेटिंग है, दोनों ने ए स्टेबल की यहाँ पे रेटिंग दी है। और इशू ओपन जैसे हमने बात कर ली है 10 जुलाई को, आज ही के दिन इशू ओपन हो रहा है और क्लोज होगा ये जुलाई 21 को। और यहाँ पे mode of allotment dematerialised only, तो यहाँ पे मटेरियलाइज्ड कोई ऐसा अलॉटमेंट नहीं होगा, आप डीमटेरियलाइज्ड अलॉटमेंट ही यहाँ पे होगा। अलॉटमेंट बेसिस, किस बेसिस पे अलॉटमेंट होगा? First come first serve basis पे होगा, पहले आओ पहले पाओ के बेसिस पे ये अलॉटमेंट आपको मिलेगा। डिपॉजिटरीज NSDL, CDSL, कहीं पे भी आपकी कोई भी डिपॉजिटरी आपकी हो सकती है, दोनों डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट इसके हैं। अब हम देख लेते हैं कुछ और डिटेल्स। अब हम व्यू सीरीज़ में देखें तो यहाँ पे 5 सीरीज़ में ये बॉन्ड निकल के आ रहा है और 3 टेन्योर में, 18 महीने, 27 महीने और 36 महीने। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 18 month, 27 and 36 month, 5 series के बॉन्ड हैं। तो सबसे ज़्यादा बॉन्ड हमको यहाँ पे सीरीज़ 4 का जो बॉन्ड है 11.01% की यील्ड यहाँ पे मिलेगी। पेमेंट फ्रिक्वेंसी हमारी मंथली होगी और टेन्योर 36 मंथ होगा। सेम उसी मैच्योरिटी में ईयरली पेमेंट फ्रिक्वेंसी का ऑप्शन भी आपको मिलता है। और सीरीज़ 3 है 10.78 ईयरली पेमेंट फ्रिक्वेंसी होगी 27 मंथ्स का। अगर आपको रेगुलर इनकम चाहिए तो आप मंथली में जा सकते हैं, अगर ईयर ऑन ईयर चाहिए तो आप ईयरली वाला कर सकते हैं। अगर कम टेन्योर के लिए चाहिए तो उसमें भी काफ़ी अच्छी यील्ड है, 10.18% की यील्ड है यहाँ पे 18 महीने की। अब जैसे हम देख लेते हैं इस बॉन्ड के बारे में, तो अगर आप इस बॉन्ड में 1 लाख रुपीज़ इन्वेस्ट करते हैं तो आपका 14,628 यहाँ पे इंटरेस्ट इनकम होगी। अगर आप कैश फ्लो देखना चाहते हैं तो कैश फ्लो में आप क्लिक करके देख सकते हैं हर महीने आपकी कितनी इंटरेस्ट इनकम होगी। हर महीने आपकी 812 रुपये यहाँ पे इंटरेस्ट इनकम होगी अगर 1 लाख रुपीज़ आप इन्वेस्ट करते हैं इस बॉन्ड पे। और बॉन्ड की डिटेल जैसे मिनिमम इन्वेस्टमेंट हमने बात कर ली है, यील्ड की हमने बात कर ली है, टेन्योर और पेमेंट टर्म भी यहाँ पे हमने देख लिया है। यहाँ पे हम ये सारी डिटेल्स देखने के लिए Goldenpi का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप भी इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं और Goldenpi से ही आप इस बॉन्ड में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से आप Goldenpi में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और डाउनलोड प्रोस्पेक्टस में क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं प्रोस्पेक्टस। यहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ेगा तभी आप डाउनलोड कर पाएंगे। और यहाँ पे क्रेडिट रेटिंग 2 की क्राइसल और IND rating की यहाँ पे रेटिंग है, दोनों ने एक ही स्टेबल की यहाँ पे रेटिंग दी हुई है। बाकी आप कंपेयर कर सकते हैं यहाँ पे बैंक FD से, अलग अलग बैंक की FD से आप कंपेयर कर सकते हैं इस बॉन्ड को। और अब हम इशूअर के बारे में बात करें तो टोटल एनुअल रेवेन्यू रहता है navi Finserv लिमिटेड का 149.15 CR का इनका रेवेन्यू था फाइनेंशियल ईयर 2021 में। कंपनी 2012 से कार्यरत है। इंडस्ट्री NBFC sector की ये कंपनी है। हेडक्वार्टर आप देख सकते हैं, टाइप ऑफ इशूअर और करंट MD and CEO आप यहाँ पे देख सकते हैं। और भी डिटेल आप देखना चाहते हैं कंपनी के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस सीरीज़ की बात तो हमने कर ही ली है, कितनी सीरीज़ में कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगा। एलोकेशन रेशियो की बात करें तो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर के लिए 30% यहाँ पे रिजर्व है, HNI के लिए 30, इंस्टीट्यूशनल के लिए 20 एंड नॉन इंस्टीट्यूशनल के लिए 20% यहाँ पे रखा गया है। और यहाँ पे कुछ कंपनी के लास्ट 3 ईयर के फाइनेंशियल्स हैं, 3-4 ईयर के फाइनेंशियल हैं, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेटवर्थ में देख रहे हैं आप तो कंटिन्यू इंक्रीज हमको देखने को मिल रहा है। और लेकिन यहाँ पे पैट हम देखें तो लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इनका पैट नेगेटिव था और रेवेन्यू भी लगातार इनका बढ़ ही रहा है अगर आप यहाँ पे देखें तो। कैश फ्लो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप इस बॉन्ड में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करके और अपनी खुद की रिसर्च करके आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमने बता ही दिया है कि navi Finserv किन किन चीज़ों में काम करता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। Digital personal loan, home loan, mutual fund, health insurance and micro loans में। अगर आप इस बॉन्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, NCD IPO में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Goldenpi से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।